यहां पर मैंने टाटा कॉफी लिया है जो कि बहुत ही स्ट्रॉंग होता है तो एक ग्लास में मैं दो चम्मच भर कर डालूंगी बहुत ही बढ़िया स्ट्रॉंग कॉफी होता है तो यहां पर मैंने गरम पानी कर लिया है तो मैं इसमें दो चम्मच पानी डालूंगी बहुत ह थोड़ा सा, अब मैं इसे विस्क करूँगी, आप इसे चम्मत से भी फेट सकते हो, काफी देर हिलाने के बाद इसमें हम दो से तीन चम्मत शक्क कर डालेंगे, काफी से हमने बहुत ही बढ़िया फ्रॉद बना लिया है, एक छोटे से ग्लास में इसे हम सर्फ करेंगे, तो इसे निकाल दिया था मैंने, आप इसे बड़े क्लास में भी सर्फ कर सकते हो, लेकिन मैं छोटे से क्लास में सर्फ कर रही हूँ, और जो हमने काफी का फ्रॉद बनाया था, उसे डाल देंगे, एक चम्मज बर्कर, नारियल पानी में इस तरह का नारियल होता है, तो इसे मैंने छोटे छोटे टुपड़ों में काट ले थे, तो उसे डाल देते हैं, एस डेकोरेशन, ये रहा हमारा काफी कोकोनट शॉट, तो कैसा लगा वीडियो, अच्छा लगा हो, तो लाइक का बटन जरूर दबा दीजिगा, अब मैं बताती हूँ, इसे हम कैसे खाएंगे, बहुत ही खुबसूरत हम चम्मज लेंगे इस तरह से, और इसमें हम इस तरह पूरा अंदर तक रुपाएंगे, और इसे हम खाएंगे और पीएंगे, तो वीडियो अच्छा लगा हो, तो लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा, थैंक यू,